Lok Sabha Chunav 2024 के नतीजे आ चुके हैं। दो सौ तिरानवे सीटों के साथ एनडीए लगातार तीसरी बार सरकार बनाने जा रही है। वहीं आईएनडीआईए गठबंधन को दो सौ चौंतीस सीटें मिली हैं। इस चुनाव में केंद्र की सत्ताधारी BJP को उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों में तगड़ा झटका लगा है। उत्तर प्रदेश में BJP को मात्र 33 सीटें आई हैं, जबकि विपक्षी दल इंडिया गठबंधन या यूं कहें कि सपा को सैंतीस सीटें गई हैं। इसके अलावा पिछली बार सीटों के लिहाज से राज्य में दूसरे स्थान पर BSP इस बार खाता खोलने में भी कामयाब नहीं हो पाई। पिछली बार की तुलना में उत्तर प्रदेश में चुनाव नतीजे काफी बदले से नजर आए हैं। 2019 में राज्य में BSP दूसरे स्थान पर थी, वहीं इस बार पार्टी अपने खाता भी नहीं खोल पाई। चुनावी नतीजों के बीच आपको बताते हैं कि BSP 80 सीटों पर कहां कितने वोट पाती हुई दिखाई पड़ी और कैसे कितने वोटों के अंतर से उसकी हार जीत हार दिखाई पड़ी। जीत तो कहीं उसे मिली नहीं। अगर BSP के वोट BJP को ट्रांसफर होते तो क्या होता, अगर BSP का गठबंधन को ट्रांसफर होता तो क्या होता, अगर BSP पहले ही चुनाव से पहले ये तय कर लेती कि वो एनडीए के साथ है या आईएनडीआईए गठबंधन के साथ है तो कैसी तस्वीर उसके सामने दिखाई पड़ती। कोशिश करते हैं राजनीतिक पंडितों द्वारा जो विश्लेषण हुआ है उसको आपके सामने रखने का। इस लोकसभा चुनाव में UP में सैंतीस सीटों के साथ सपा सबसे बड़ी पार्टी बनी। इसके बाद BJP के हिस्से तैंतीस सांसद आए। तीसरे स्थान पर कांग्रेस ने छह सीटें जीती। दो सांसदों के साथ राष्ट्रीय लोकदल आरएलडी चौथे स्थान पर रही। इसके अलावा आजाद समाज पार्टी काशीराम और अपना दल सोनेलाल के एक एक सांसद जीत कर गए। UP में मत प्रतिशत के हिसाब से BSP चौथे स्थान पर रही। पार्टी को राज्य में नौ दशमलव दो नौ फीसदी यानी बयासी लाख तैंतीस हजार वोट मिले। वहीं पिछले चुनाव में सपा के साथ चुनाव लड़ने वाली BSP को उन्नीस दशमलव चार फीसदी वोट पड़े थे। इस वोट बैंक के कारण पार्टी के दस सांसद जीतकर लोकसभा भी पहुंचे थे, लेकिन इस बार वोट प्रतिशत भी करीब दस फीसदी घटा और सीटों का खाता तो खुला ही नहीं। इस चुनाव में UP में चौदह सीटें ऐसी रहीं जहां BJP को जीत मिली, लेकिन जीत का अंतर बसपा को मिले वोटों से कम था। अगर इन सीटों पर BSP को मिला वोट आईएनडीआईए गठबंधन की तरफ चला जाता तो BJP ये सीटें हार जाती। यानी जो आरोप लगातार BJP की बी पार्टी होने का BSP पर विपक्षी गठबंधन लगाते रहे हैं, वो एक बार फिर इसे पुख्ता तौर पर कह रहे हैं। कुछ ऐसी सीटें जो कि आईएनडीआईए गठबंधन की तरफ चली जाती अगर BSP का उम्मीदवार वहां नहीं होता, यानी वो सीटें भी BJP हार जाती। उनमें से Akbarpur, Aligarh, Amroha, Bansgaon, Bhadohi, Deoria, फर्रुखाबाद, Fatehpur Sikri, Hardoi, Meerut, Misrikh, Phulpur, Unnao जैसी सीटें। ऐसा ही कुछ हाल Bijnor और Mirzapur की सीटों का भी रहा। Bijnor में आरएलडी और Mirzapur में अपना दल सोनेलाल के उम्मीदवार जीते।
दूसरी तरफ 28 सीटें ऐसी रहीं जहां सपा को जीत मिली, लेकिन जीत का अंतर BSP को मिले वोटों से कम था। अगर इन सीटों पर BSP को मिला वोट एनडीए की तरफ चला जाता तो सपा ये सीटें हार जाती। यानी BSP ने दोनों ही तरफ, दोनों ही खेमों को फायदा पहुंचाया है। इस तरह से अगर देखा जाए तो BSP एक भी सीट नहीं जीती, लेकिन पूरे UP में 45 सीटों पर एनडीए और इंडी गठबंधन का खेल जरूर बिगाड़ती नजर आई। बसपा को आत्ममंथन करने की जरूरत है, क्योंकि देश में जहां गठबंधन का दौर चल रहा था, वहीं बसपा का अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ना आत्मघाती साबित हो गया उसके लिहाज से। साल 2019 के चुनाव में सपा के साथ बसपा ने गठबंधन करके 10 सीटें जीती थी, लेकिन जब साल 2022 के विधानसभा चुनाव में अकेले लड़ी तो एक सीट पर सिमट गई और उसका वोट प्रतिशत 12.08 हो गया। विधानसभा चुनाव में BSP सोशल इंजीनियरिंग का सहारा लेकर हर मंडल में ब्राह्मण सम्मेलन करती दिखाई पड़ी, लेकिन इसका लाभ उसे लोकसभा चुनाव में नहीं मिला। BSP अंत समय तक साफ ये नहीं कर पाई कि किन मुद्दों पर वो चुनाव लड़ रही है, किसके साथ दिखाई पड़ रही है। दलित बाहुल सीटों पर भी BSP के फेल होने की तस्वीर UP में नजर आई, लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं कि इंडी गठबंधन या यूं कहें कि एनडीए गठबंधन, दोनों ही गठबंधन का एक तरीके से कह लीजिए कि खेल बिगाड़ता जरूर BSP का पूरा जो माइंड गेम था वो दिखाई पड़ा। कई सीटें ऐसी रही जहां पर अगर इंडी गठबंधन के उम्मीदवार जो वहां पर उतरे थे, अगर BSP का कोई उम्मीदवार नहीं होता तो इंडी गठबंधन सपा का उम्मीदवार हार जाता और वो एनडीए के जो BJP का जो उम्मीदवार है उसे फायदा देता। और कई जगह ठीक इसके उलट हुआ, कई जगह ऐसा रहा मामला कि अगर वहां पर BSP का कैंडिडेट नहीं होता तो BJP का उम्मीदवार जीत नहीं पाता। इस लिहाज से अगर देखा जाए तो BSP ने वोट काटने का, गेम बिगाड़ने का काम तो जरूर किया है, लेकिन हाँ, पार्टी को आत्ममंथन की आवश्यकता जरूर है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।